सुभर सुभर रेश्मा ने देखा कि घर के सभी लोग सफाई में व्यस्त हैं कोई सामान ज़ाड रहा है तो कोई मकडी के जाले उतार रहा है रेश्मा ने सोचा जरूर आज कोई खास बात है मा आज कोई खास बात है सब इतनी सुबह उठकर गर की सफाई में जुटे है हाँ बिटिया रानी त्योहार के दिन है बोल गई क्या पहले से ही साफ सफाई हो जाए तो अच्छी तरह त्योहार का आनंद ले पाएंगे ओ, मैं तो एकदम बुलककड हो गई हूँ पर मा, आपने मुझे तो कोई काम सोपा ही नहीं मैं क्या करूँ, बताओ मा अच्छा चलो, पहले नहा दोकर तैयार हो जाओ फिर बताऊंगी, बहुत से काम है मैं भी आपकी मदद करना चाहती हूँ मदद तो मैं जरूर लूँगी मैंने तुम्हारे लिए कई काम सोच रखे है नहा दोकर नाश्टा कर लो, फिर बताऊंगी मा ने रेश्मा को उसकी पहिये वाली कुर्सी पर बैठा दिया रेश्मा ने अपनी पहिये वाली कुर्सी को धीरे धीरे धकेला और अपनी दैनिक कारियों में लग गई रेश्मा जब पांच साल की थी तब ही से उसके दोनों पैर काम नहीं करते थे उसे बहुत तेज बुखार हुआ और घुटनों से नीचे दोनों पाउं एकदम बेजान हो गए बहुत इलाज करवाया पर रेश्मा के पाउं में जान नहीं आई उसे पोलियो हो गया था रेश्मा बहुत हिम्बत वाली लड़की थी शुरू शुरू में उसे जरूर दूसरों की सहायता लेनी पड़ी परन्तु अब ग्यारह साल की उम्र में वह अपने सारे काम स्वयम करती है वह अपने परिवार पर अपने काम के लिए निर्भर नहीं रहना चाहती परिवार के सभी सदस्य पिता जी, छोटा भाई गोलू, दादी जी, दादा जी सभी उसे बहुत प्यार करते है वह सबकी आँखों का तारा है मा ने रसोई घर में सारे बर्तन, डिब्बे, बोतलें, नीचे उतार कर साफ कर दिये थे रेशु, अगर तुमने नाश्टा कर लिया हो, तो काम में मेरा हाथ बटाओ हाँ मा, मैंने नाश्टा कर लिया दूद का मेवे वाला दलिया बहुत अच्छा बना है मा, मैं हाथ दो कर अभी आती हूँ रेश्मा अपनी कुर्सी को धकेलते हुए रसोई घर में पहुँची रेश्मा मा को बर्तन, डिब्बो पर लेबल लगा लगा कर पकडाती गई और मा उन्हें व्यवस्तित धंग से सजाती गई रसोई घर फिर से चमचमाने लगा तेरे पिता जी, डफ्तर चले गए मुझे लड्डू बनाने के लिए कुछ जरूरी सामान चाहिए था गोलू तो बहुत छोटा है दादी जी, दादा जी बहुत बुजुर्ग है अब सामान लाए कौन? सामान मैं ले आओंगी बस आप मुझे सामान की लिस्ट और एक थेला दो तुम ले आओगी? अकेली? हाँ मा, एक बार पहले भी तो लाई थी तो ठीक है, तुम ही ले आओ लेकिन ध्यान से जाना सारा सामान नुकड़ वाली दुकान से ही मिल जाएगा थोड़ी देर बाद रेश्मा सारा सामान लेकर लोटी गोलू, येलो, तुम्हारे लिए टौफी लाई हूँ गोलू टाफी पाकर खुशी से उच्छलने लगा कुछी दीन बीते थे एक दिन शाम को रेश्मा का घर दियों के जिलमिल प्रकाश से जगमगाने लगा, पूरा मौला जगमगा रहा था जहां रोश्नी ही रोश्नी थी क्या जमीन, क्या आस्मान दादी जी ने बताया कि दिपावली अंधेरे पर उजाने की जीत का त्योहार है बुराई पर अच्छाई और असत्या पर सत्या की सदाजीत होती है इस दिन रावण को पराजित कर राम अयोध्या लोटे थे उसी खुशी में यह त्योहार मनाया जाता है रेश्मा और गोलू बड़े ध्यान से दादी जी की बातें सुन रहे थे कुछ देर बाद सबने मिलकर पूजा की और प्रसाद खाया गोलू अपने दोस्तों के साथ पठाके चुडाने में मगन हो गया रेश्मा अपने दादा दादी के साथ फुल जड़ियां जला रही थी इतने में रेश्मा ने क्या देखा कि गोलू ने जिस पठाके को बुझाया हुआ समझ कर छोड़ दिया था उसमें चिंगारिया निकलने लगी है गोलू की पीठ पठाके की तरफ थी गोलू गोलू बचो तुमारे पीछे पठाका है पठाकों के शोर में रेश्मा की आवास दब गई सबसे पहले रेश्मा जल्दी जल्दी कुर्सी को धकेलती गोलू के पास जा पहुँची उसने गोलू को जोर से धक्का दिया और खुद आगे निकल गई अपनी कुर्सी की गती के कारण धडाम जोर का धमाका हुआ रेश्मा की फुर्ती ने गोलू को जलने से बचा लिया गोलू को कुछ समझ नौ आया कि उसे धक्का किस ने दिया और क्यों धमाके की आवाज सुनकर मा पिताजी भी बाहर दोड़े चले आये कुर्सी रेश्मा के उपर थी और रेश्मा नीचे पिताजी ने कुर्सी सीधी की और रेश्मा को उस पर बैठा दिया मा भैभीक थी कहीं चोट तो नहीं लगी रेशू रेश्मा ने उन्हें सारी बात बताई सबने रेश्मा की पीठ थप थपाई गोलू रेश्मा के पास आया बिबी, आज तो आपने मेरी जान बचा ली आपका ये दमा के दर्दक्का मुझे हमेशे आयाद रहेगा सभी लोग खिल-खिला कर हस पड़े रेश्मा की शारिरिक कमी उसके इरादों में कभी बाधा नहीं बनी वह आज भी उतनी ही जिन्दादल और परिश्रम से अपना जीवन जी रही है उसकी हर सुभा नई सुभा होती है वह हर सुभा अपने काम में नए इरादे से जुट जाती है